हाँ तो प्यारे कप्तानों आज के स्टूडिय में अपन क्या बताने वाल है कि MPPSC में कितने घंटे पढ़ना पढ़ता है तो पहली बाद तो यह सुन लो कि यह वीडियो किसके लिए है यह वीडियो उसके लिए जो अभी बार्वी पास कर खाया है या फस्टे एर में या सेक काउंट करके बताऊंगा ठीक है किसी को लगे तो उसमें भी अपने हिसाब से करेक्षिन कर सकते हो बट मैं काउंट करके बता देता हूं आपको दूसरी बात आज अगर प्रीपड़ता तो उससे बड़ा कोई मुर्खनी है मेरा मानना यह वास्तविकता भी कोई दिक्क्त लेकिन अब यदि आप मानलों मेंस पढ़ते हो तो मेंस में औरोल कितनी बुक पढ़नी पढ़ती है तो अभी एट प्रेजेंट की बात करूं यूनिट वाइस होने का बाद में तो उसमें आपको लगभग कितनी बुक 40-45 पढ़नी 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 25 तो में ने पूरा बाकाइदा इस पर बताया है कि 40 बुक क्यों 35 बुक क्यों और केसे कितनी वीडियो बना रखा वो लिंक डिसके मिला उसमें देख लेना अगर जादे डाउट है और कि नहीं हमको को समस्या नहीं तुम जो कर दो वही सही है तो ठीक है भया वह बता रहा ह यह रखा दीचर जाने हमकाद हो की अ और सब्सक्रा पर गच्योंदा मेरे यहbnा göz टीचर देख के रहाँ प्रसुज। तो में नॉर्मल मेरे जैसाथ उच्छ प्राणी कित्ते पढ़ सकता है एक दिन में 30 पेज तो पढ़ी सकता है यार नॉर्मली अब 30 पेज पढ़ लिए मैंने मानलो तो मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि आप भी पढ़ लोगे ठीक है अधिकारी बनने तित्तत पढ़ने पढ़न जो पढ़ी हो ङेंगे एक दिन में तुम को 30 पेज पढ़ोगे तो 300 पेज की वो ना से और लोगे तीक अब दस दिन लग रहे हैं तो इसमें गुणा कर दो तो कितना आ रहा है 400 मतलब आपको पूरा मेंस का सिलेबस पढ़ने में कितने दिन लग जाएंगे 400 दिन अब 400 दिन का मतलब क्या हुआ है यहां पर लग भग तेरा महीन आपको यहां दिन बेठने वाला बारा पॉंट भर नेता मत बने जादा सिलेक्शन लेलो और यह तेरा एराउंड लग भग सब्दे की कीमत कितनी आपको पता होगा ठीक है लग भग की बहुत वेल्य होती है करेंगे तो कम का एक सिधा सा गणित यहां पर आप अदेख लेकें आप केरओ कि नहीं हमको त्यरा महीन खटम करेंगे क्या हूँ यहां पर जिए निपीख रहें है तो पढ़ने पढ़ेंगे पर केसे देखो इदरा काई काविक्ति दीन में 30 पेज पढ़ता है तो देखो 30 पेज या फिर 60 पढ़ता है और दूसरी बात पड़े में सद्निती सी जवीत है टीचिंग में आया भाई तो इधर देखो तुम तो सीधी बात वास्त विखता है वास्त विखता है यह यहां के जो सरे डीडी सरे उन सर ने MPPSC 6-7 बार कॉलिफाई किया है बिल्कुल सिलेक्शन लेख है उसके बाद कोचि अच्छी खासी कोचिंग है तो आप अगर भाउर को आया इन दोर में कहीं पर कोचिंग करो तो दिव्याइस अकड़ेमी भी जोइन कर सकते हो मेरा इसा मानना है अच्छी खासी क्योंकि यहां के जो ओनर है ओनर मतलब कह सकते डारेक्टर है वह जो है ना उनका काफी गंटे तुमारे उपर है कि तुम यह 10 पेज को दो घंटे में पड़ो तुम दो दिन में पड़ो ठीक है अब इम्मान के चलता हूं कि 10 पेज पड़ो तो दो चार दो छे गंटे पड़ोगे आप यह दी तो आपको 400 दिन में बाकाइदा पूरी कंप्रेट हो जाईगी और म कमेंट में ना फोन लगाए ना कई भी करने के ठीक है बस एक काम कर सकते हो सब्सक्राइब कर सकते हो और किसी को यह दाउट है कि 45 और 40 बुक तुमने बता ही किस आधार पर पे यह बता है तो वह देख ले ना और बाकि आज का वीडियो मैंने हलाकी डिजिटल पेनल पर बन और मिलते अगले वीडियो में ठीक है थेक है थेक्यू गाइस